चतुर बंदर। एक बार की बात है, विचित्र देश के राजा की बेटी को राक्षस उठाकर ले गया। राजा बहुत परेशान था। आखिर उसने ढिंढोरा पिटवा दिया कि जो भी मेरी बेटी को राक्षस से छुड़ा कर लेकर आएगा, उसी के साथ मैं अपनी बेटी की शादी कर दूंगा। अनेक देशों के राजकुमार आए, लेकिन कोई भी राजकुमारी को नहीं ला पाया। एक दिन भरी दोपहरिया में एक सुदर्शन नौजवान राजा के पास आया। उसने राजा से कहा, महाराज, आपके ही राज्य में गोमती नदी के तट पर एक छोटी सी कुटिया में अपने माता-पिता के साथ रहता हूँ। मेरा नाम विजय है। मैं आपकी बेटी को राक्षस से छुड़ाकर लाऊंगा। राजा ने उसे आज्ञा दे दी। विजय थोड़े से चने लेकर चल दिया। चलते चलते जब वह बहुत थक गया तो एक पेड़ के नीचे बैठ गया। वहां उसने थोड़े चने खाए और जब पानी पीने के लिए कुएं की ओर बढ़ा, तभी अचानक एक बंदर आ गया। उसने विजय से कहा, पहले मुझे चने दो, फिर कुएं का पानी पियो। विजय ने उसे थोड़े से चने दे दिए। विजय ने पानी पीकर अपनी प्यास बुझाई। जब विजय चलने लगा तो बंदर ने कहा कि वह भी उसके साथ चलेगा। विजय ने मना किया तो बंदर ने कहा, मेरा पानी वापस करो। विजय उसे अपने साथ चलने के लिए राजी हो गया। थोड़ी दूर चलने के बाद रास्ते में एक दही वाली मिली। बंदर ने विजय से कहा, इसकी दही की मटकी ले लो। विजय ने मना किया तो उसने कहा, मेरा पानी वापस करो। विजय ने दही की मटकी ले ली। चलते चलते उसे एक रस्सी वाला मिला। बंदर ने कहा, इसकी रस्सी ले लो। विजय ने रस्सी ले ली। चलते चलते उन्हें सुअर के बच्चे मिले। बंदर ने कहा, सुअर के बच्चे उठा लो। विजय ने सुअर के बच्चे उठा लिए। अब वे राक्षस के महल पहुंचे। राक्षस महल में ही था। एक बहुत सुंदर से कमरे में राजकुमारी सो रही थी। ऐसा लग रहा था कि कोई अप्सरा हो। विजय उसकी सुंदरता पर मोहित हो गया। उसने राजकुमारी को बचाने का प्रण कर लिया। अचानक राजकुमारी की नींद खुली तो अपने कमरे में एक अजनबी युवक को देखकर वह डर गई। विजय ने उसे अपने बारे में बताया और कहा कि वह उसे बचाने आया है, तो वह बहुत खुश हुई। लेकिन अचानक वह उदास हो गई। उसने विजय से कहा कि राक्षस तो बहुत ताकतवर है, तुम उसका मुकाबला कैसे करोगे? तुम्हारे पास तो कोई हथियार भी नहीं है। विजय ने हंसते हुए कहा, आप बिल्कुल चिंता ना करें, मैं अपने दोस्त बंदर के साथ मिलकर आपको राक्षस के चंगुल से छुड़वाऊंगा। अचानक राजकुमारी को कुछ याद आया। उसने विजय से कहा, तुम दोनों जल्दी से छुप जाओ, राक्षस के आने का समय हो गया है। विजय और बंदर छत पर जाकर छिप गए। थोड़ी देर के बाद राक्षस ने महल में प्रवेश किया। उसने राजकुमारी से कहा, मुझे मनुष्य और बंदर की खुशबू आ रही है। राजकुमारी डर के मारे कुछ नहीं बोली। राक्षस चिल्लाकर बोला, कौन है? बंदर ने राक्षस से भी तेज आवाज चिल्लाकर कहा, तुम कौन हो? राक्षस ने कहा, मैं शेर हूँ। बंदर ने कहा, मैं सवा शेर हूँ। राक्षस ने कहा, अपना थूक दिखाओ। बंदर ने दही की मटकी नीचे फेंक। राक्षस ने कहा, अपनी पूंछ दिखाओ। बंदर ने रस्सी नीचे फेंक दी। राक्षस ने कहा, अपने जुएं दिखाओ। बंदर ने सुअर के बच्चे नीचे फेंक दिए। राक्षस तो ये सब देखकर डर गया। उसने सोचा, जरूर मुझसे भी ताकतवर है। ये सोचकर वह राक्षस डर के मारे भाग गया। विजय ने बंदर को धन्यवाद दिया। विजय राजकुमारी और बंदर को लेकर राजा के पास आ गया। राजा ने खुश होकर राजकुमारी की शादी विजय से करा दी और बंदर को सेनापति बना दिया गया। इस कहानी से हमें क्या सीख मिलती है कि मुश्किल के वक्त भी हिम्मत न हारने वालों की जीत होती है। आप सबको यह कहानी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और ऐसे ही रोचक और प्रेरणादायक कहानियों के लिए मेरे चैनल पर बने रहिए। Please like, share and subscribe my channel. Bye bye, thank you.